Hello guys, welcome to our YouTube channel. और दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने घर में खुद से water geyser कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। और ये बहुत ही सिंपल है। अगर आप मुझे फ्यू मिनट्स देंगे, इस वीडियो को थोड़ी देर देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से मैं सिखा दूंगा कि कोई भी water geyser आप कैसे अपने घर में इंस्टॉल कर सकते हैं। छोटा हो, बड़ा हो, किसी भी तरह का होगा, आप उसमें पीएचडी कर लेंगे विद इन फ्यू मिनट्स और ख़ुद से इंस्टॉल कर सकेंगे। कोई भी प्लम्बर, कोई भी रिपेयरमैन का कोई भी रिक्वायरमेंट आपको लाइफ लॉन्ग नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा सा गीज़र लिया है, ये Havells का इंस्टेनियो, और इसमें पाइप वाइप सब कुछ दिया है। ये बहुत अच्छा पाइप है। अगर आपके गीज़र में पाइप नहीं है, कनेक्शन पाइप इसको बोलते हैं, तो आप बाहर से परचेज़ कर सकते हैं, अलग-अलग लेंथ में आता है। तो देख लीजिए कि पाइप से गीज़र का, अ, क्या डिस्टेंस है, उसी हिसाब से आपको कनेक्शन पाइप परचेज़ करना है। तो आगे आप सब कुछ समझेंगे और बहुत ही इजी प्रोसेस है, बहुत अच्छे से आप समझ जाएंगे। और कोई भी गीज़र इंस्टॉल करना बहुत ही सिंपल है। एक इनलेट पाइप, एक आउटलेट पाइप और जो इलेक्ट्रिकल कनेक्शन है बस वो करना है, तीन चीज़ और कुछ भी नहीं। तो ये देखिए Havells का इंस्टेनियो देखने में बहुत ही स्मार्ट लग रहा है और थ्री लीटर का है, कॉम्पैक्ट है। किचन में लगाना चाहते हैं, बाथरूम में लगाना चाहते हैं, बहुत ही अच्छा है। और यहाँ पे इसका रेटिंग देख सकते हैं। और ये अगर आपको चाहिए होगा तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब देखिए यहाँ पे इस गीज़र के साथ ये छोटा सा एक पॉम्पलेट टाइप क्या दिया है और इसमें दिया गया है, ये जो प्रिंट किया हुआ है कि कहाँ पे आपको स्क्रू ड्रिल करना है। और यहाँ पे ऐसा नहीं कि स्क्रू और प्लग आपको बाहर से परचेज करना है, वो भी इसमें दिया गया है। ये देखिए, और सारा इंस्ट्रक्शन इसमें दिया गया है कि कितना डेप्थ तक आपको ड्रिल करना है। ये देखिए, बहुत ही आराम से ये हो जाएगा। और बाद में ये जो गीज़र है इस तरह से इस स्क्रू पे लटक जाएगा बहुत ही ईजिली। और ये देखिए, ये पाम्पलेट है, इस तरह से ये शो किया गया है। तो इस पाम्पलेट को आपको क्या करना है, ये देखिए, पहले आप देख लीजिए यहाँ पे ये मैंने साइज़ ले लिया ड्रिल पे कि इतना डेप्थ तक मुझे ड्रिल करना है। बहुत अच्छे से आप वहाँ पे एक टेप चिपका दिए और यहाँ पे मैंने पाम्पलेट को दीवार पे चिपका दिया है बहुत ही प्यार से। ऑलरेडी बहुत सारा ड्रिल था बट कोई भी इसको मैच नहीं किया। और यहाँ पे मैंने क्या किया है, इसको ड्रिल कर लिया है। जो दो पॉइंट दिखाया गया था वहीं पे मैंने ड्रिल कर लिया और डेप्थ मैंने आपको बताया था। और यहाँ पे प्यारा प्यारा इंस्ट्रक्शन दिया है, तो ये आपको पढ़ लेना है। और यहाँ पे देखिए, अब दोनों को आपको थोड़ा थोड़ा ओपन करके देखना है। तो यहाँ पे देखिए, जिससे पानी आ रहा है तो ये इनलेट में जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ से पानी आपके गीज़र में जाएगा। और यहाँ पे प्लग में आपको कनेक्शन कर लेना है, तीन वायर रहता है और ये सिक्सटीन एम्पियर का आपको सॉकेट ले लेना है।
और इसमें आपको कनेक्शन कर लेना है लाइन वायर का, ब्लैक आपका न्यूट्रल है और जो ग्रीन है वो अर्थ है। तो ये कनेक्शन आपको कर लेना है, सिक्सटीन एम्पियर का ले लेना है और ये गीज़र में आपका आ जाएगा। यहाँ से आपका इलेक्ट्रिकल कनेक्शन जाएगा। और ये देखिए यहाँ पे मैंने दो स्क्रू प्लग के हेल्प से लगा लिया है। ये देखिए स्क्रू हमारा रेडी हो गया है और ये मैंने गीज़र को यहाँ पे हैंग कर दिया है। तो ये काम हो गया। अब यहाँ पे हमें ये जो कनेक्शन पाइप है वो अटैच करना है। अब देखिए कनेक्शन पाइप आप जब भी परचेज कीजिए ना तो उसमें रिंच विंच वाला नहीं, इस तरह का ये हाथ से ही टाइट हो जाएगा। ये देखिए ये इसमें रिंच विंच यूज़ नहीं करना है। ये प्लास्टिक वाला जो दिया गया है तो इसको आप हाथ से ही टाइट कर सकते हैं। और फ्यूचर में ओपन भी करना रहता है, लाइक अगर रेंटेड होम है आपका तो आप उसको हाथ से ही ओपन भी कर लीजिएगा। तो ये देखिए मैंने इनलेट पाइप को कनेक्ट कर लिया है, तो इससे इनलेट पाइप से पानी गीज़र में जाएगा, ठीक है। और अगर मैं इसको ऑन करूं तो ये देखिए अभी मैं इलेक्ट्रिकल कनेक्शन नहीं दिया है मैंने, बस उसमें पानी इनलेट जो वाटर है वो मैंने दिया। तो ये देखिए यहाँ से पानी बाहर आना स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इलेक्ट्रिकल कनेक्शन दे रहा हूँ, ठीक है, ऑन कर रहा हूँ। और मैंने आउटलेट पाइप, जैसे मैंने इनलेट जोड़ा था उसी तरह मैंने आउटलेट पाइप भी जोड़ दिया है। अब देखिए यहाँ पे ये गर्म होना स्टार्ट हो गया है। ये देखिए इनलेट पाइप, आउटलेट पाइप और इलेक्ट्रिकल कनेक्शन, बस तीन चीज़ का आपको ध्यान देना है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे वॉल मिक्सर है, पानी गर्म होना स्टार्ट हो गया और यहाँ पे गर्म पानी आना स्टार्ट हो गया बहुत ही प्यार से। और यहाँ पे ये जो गीज़र है इसमें सिस्टम दिया गया है कि अगर ये पूरा गर्म हो जाएगा तो ये रेड हो जाता है। और बहुत ही अच्छा गीज़र है ये, अगर आप भी परचेज़ करना चाहते हैं ये वाला तो आप ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा गीज़र है। तो यही था दोस्तों कनेक्शन करना water geyser का, इनलेट पाइप, आउटलेट पाइप और इलेक्ट्रिकल कनेक्शन, ये तीन चीज़ आप कर देंगे तो ये हो जाएगा। और ये छोटा गीज़र है तो इसमें स्क्रू के हेल्प से आपका गीज़र हैंग कर रहा है। जो बड़ा गीज़र आता है like ten litre, fourteen litre, eighteen litre, तो उसमें एक प्लेट दिया रहता है, लोहा का प्लेट दिया, तो उसको आपको दीवार पे पहले रख देना और इस हिसाब से ड्रिल करना है और उसमें फिर फास्टनर लगता है, क्योंकि वो हेवी रहता है तो वो स्क्रू से लोड नहीं लेगा, उसमें फास्टनर लगता है, उसके हेल्प से आपको उसको हैंग करना होता है। अब एक बात आपको और जाननी चाहिए कि बड़ा गीज़र लोग क्यों लेते हैं। तो दोस्तों बड़ा गीज़र में ये फ़ायदा होता है कि सपोज आप नहा रहे हैं और लाइट कट गया तो उसमें एनफ वाटर स्टोर्ड रहेगा, ताकि अगर लाइट कट भी जाए तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, गर्म पानी आता रहे। बट यहाँ पे थ्री लीटर में क्या है कि लाइक आप नहा रहे हैं और अगर लाइट कट गया, अगर इलेक्ट्रिकल कनेक्शन में प्रॉब्लम है आपके घर में, बार बार पावर कट होता है तो फिर आपका आ, वो पानी फिर ठंडा देने लगता है। कुछ देर तो गर्म देगा जब तक तीन लीटर है, उसके बाद फिर ठंडा देने लगेगा। बट ये जो Havells Instanio पानी को बहुत ही गर्म जल्दी करता है, तो ये चीज़ इसमें अच्छा है। तो आप अपने ज़रूरत के हिसाब से छोटा गीज़र बड़ा गीज़र आप ले सकते हैं। और छोटा गीज़र तो विद इन फ्यू मिनट्स आप उसे हैंग कर दीजिएगा, और बड़ा गीज़र है तो उसमें थोड़ा सा आपको केयरफुल रहना होगा। तो ये देखिए, तो दोस्तों प्लीज़ लाइक किए, अपने दोस्तों में शेयर किए, चैनल सब्सक्राइब किया और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस किया ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ होम रिपेयर रिलेटेड तो आप उसको देख सके और ख़ुद से अपने घर में कुछ भी काम हो तो कर सकते हैं। And at last thank you, thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।